नमस्ते मैं सुमल नता दिक्षित आज मैं अपनी कीचन में पापड रोल की रेस्पी शेर करने वाली हूं चलिए देखते हैं कैसे बनानी है इसके लिए मैंने वन फूर्थ कप मटर लिए यह फ्रोजन मटर है अगर ताजे ले रहें तो उनको उबाल के लिए दो आलू है एक हरी विर्च चौप की हूई गारलिक वन टी स्पून चौप किया हूए जिंजर चौप किया हूए पैन के अंदर मैंने हाफ टेबलस्पून ऑल जाला है जो गरम हो चुक है अब इसमें हाफ टीश्पून जीरा डाल दूंगी जीरे को पकने देंगे अब इसमें मैं गार्लिक डाल दूँगी जिंजर डाल दूँगी एक दो मिनट इनको बूल लेंगे अब मैं इसमें मटर भी डाल दूँगी नमक डाल देंगे टेस्ट के इसाब से लाल मिर्च पाउडर वन टी स्पून धनिया पाउडर वन फोर्थ टी स्पून हल्दी हाफ टी स्पून अमचूर चाट मसाला भी डाल सकते अब गैस की फ्लेम को तेज कर देंगे और ये एक मसाले की मिक्स कर लेंगे अब इसमें हरी मिर्च डाल देंगे आलू डाल देंगे थोड़ा से अच्छी तरह से इनको मिक्स करेंगे आलू उगलेवे मटर भी फ्रोजन है इनको ज्यादा नहीं पकाना है इसमें आलू और मटर जितने आपको बनाने उसके इसाब से ले सकते हरा जनिया चौप की अवा वह भी डाल देंगे इसके अंदर और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को ओफ कर देंगे आप और इसको ठंडा होने देंगे अब एक कटोरी में थोड़ा सा मैदा और थोड़ा सा पानी लेकर इसके प्यस बना लेंगे पापड गो चिपकाने के लिए और यह मैंने पापड ले लिए है पापड आ को इससी भी फूलेवर के ले सकते हैं कि इस पापड को ब्रश की हेल्प से गीला करेंगे इसी तरह से दूसी तरब से गीला करेंगे कि अब यह पापड गीला हो चुका है कि अब इसके अंदर हम स्टफिंग रखेंगे कि यह स्टफिंग ठंडी हो चुकी है और इदर से थोड़ा सा किनारा छोड़ देंगे कि और इसको ऐसे कि रख देंगे कि अब इसको पहले साइड हो से फोल्ड करेंगे कि और आप इसको इदर से फोल्ड करते वे और अब इसको यहां से इस तरफ से फोल्ड करेंगे और इसमें यह मैदा लगा देंगे इस तरफ जो पेस्ट बना रखी है मैदे की इस तरह से इसका एक रोल बना लेंगे इस तरह से दूसरे वाले पापड को भी करेंगे पानी में भी डिप कर सकते हैं पानी में इसे डालना है निकालना है फिर पलट के दुवारा डालना है पानी में रखना नहीं है अब इसके बीच में भी साइट से किनारा छोड़ते वे यह आलू का मिक्षर रख देंगे साइड उसे किनारा छोड़ना है अब इसको इस तरफ से फोल्ड करेंगे इस तरफ से भी फोल्ड कर देंगे और फिर यहां से फोल्ड कर लेंगे और इस तरफ मैदे की पेस्ट लगा देंगे और इसको यहां से फोल्ड कर देंगे यह दूसरा पापड रोल भी त्यार हो गया इसी तरह से जितने बनाने बना सकते है गैस के उपर बरतल रख दिया है और इसके अंदर तेल भी डाल दिया है और यह गरम हो चुका है इसके लिए जो तेल है ज्यादा गरम नहीं करना है अब यह पापड रोल तेल में डाल देंगे तेल जादा गरम नहीं होना चाहिए गरम करके इसको ठंडा कर लेंगे थोड़ा जादा गरम तेल में पापड जल्दी जादा ही फ्राई हो जाएंगे टेस्ट इनका खराब हो जाएगा इनको उलट पलट करके फ्राई कर लेंगे अगर आप मेरे चैनल पर नएए तो इसको सबस्क्राइब कर देना बैल को प्रैस कर देना जिससे को मेरे आने वाले वीडियो की नोर्टिफटेशन मिलेगी और अगर आपको मेरी रेस्प अच्छी लगती तो यसे लाइक लगए और ज्यादा से ज्यादा इसको शेर कर देना और कॉमेंट शेक्षिन में जरूर बताना यह रेस्पी आपको कैसी लगी कि यह फ्राइए हो चुके अब इनको निकाल लेंगे प्लेट में कि पहले इनको छानी में निकालेंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा ओइल निकल जाए इसी तरह से इसको भी उलट प्लट करके फ्राइए कर लेंगे यह भी बन गया इसको भी प्लेट में निकाल लेंगे अपर रोल बनकर त्यार है कि इनकी प्लेटिंग कर दूंगे को हरी चतनी टमाटर की सॉस जो आपको पसंद है उसके साथ इसको सर्व कर सकते हैं यह क्रिस्पी पापड के रोल खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगते हैं अंदर से इसमें आलू की स्टफिंग है चटपटी सी चलिए मिलते हैं अब एक नई रेस्पी के साथ बाई